कांग्रेस ने वाईएस शर्मिला को सौंपी आंध्र प्रदेश की कमान, क्या भाई सीएम रेड्डी को देंगे चुनौती? कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे के 22 जनवरी को अयोध्या न जाने पर बोले राहुल गांधी, कहा कि आरएसएस और बीजेपी ने 22 जनवरी के समारोह को पूरी तरह से राजनीतिक नरेंद्र मोदी समारोह बना दिया है। ज्ञानवापी मामले में हिंदू पक्ष की जीत, सुप्रीम कोर्ट ने सील एरिया में सफ़ाई का दिया आदेश, कहा वाराणसी जिला मजिस्ट्रेट के देखरेख में टैंक की सफ़ाई की जाए। कृष्ण जन्मभूमि शाही ईदगाह मस्जिद विवाद मामले में सुप्रीम कोर्ट का बड़ा दखल, फ़िलहाल मस्जिद में सर्वे नहीं होगा। रामायण के किरदारों की प्रेस कॉन्फ्रेंस में बोले अरुण गोविल, हमने जैसी रामायण बनाई वैसी दोबारा बने ये ज़रूरी नहीं। बरेली में आगरा के जूते व्यापारी से पाँच लाख की टप्पेबाजी, लड़का कार से बैग लेकर फरार। अयोध्या की सुरक्षा पर बोले special DG law and order, hitech सुरक्षा से लैस रहेगी अयोध्या। पंजाब में गुरुद्वारे में बेअदबी को लेकर निहंग सिख ने की कथित तौर पर हत्या, सोशल मीडिया पर डाला वीडियो। हवाई अड्डे पर होंगे वॉर रूम, उड़ान में देरी को लेकर विमानन मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया ने कहा। प्री वेडिंग पार्टी में मुँह में सिगरेट दबाए नज़र आई आमिर खान की बेटी, तस्वीर देख लोग उन्हें जमकर कर रहे ट्रोल। पंजाब में लड़की बनकर गर्लफ्रेंड की जगह एग्ज़ाम देने पहुँचा युवक, लोग बोले ट्रू लव। अब भारत में दुनिया को मज़बूत और शक्तिशाली देश माना जाता है, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह बोले। घने कोहरे की मार, ग्रेटर नोएडा के दादरी बाईपास पर टकराई एक दर्जन गाड़ियाँ। 26 जनवरी पर दिल्ली का माहौल बिगाड़ने की कोशिश, गुरपतवंत पन्नू ने दी खालिस्तानी झंडा लहराने की धमकी। जापान में रनवे पर टकराए दो विमान, दो सौ नवासी यात्रियों से भरा कोरियन प्लेन उड़ान भर रहा था, तभी हुआ हादसा। फ़िलहाल इस बुलेटिन में बस इतना ही, बाकी खबरों के लिए बने रहें Youth News Online के साथ।